हेलो दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज टीम इंडिया जीत के साथ सीरीज पर कब्जा कर ले चाहते हैं तो आप सब इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आज Australia ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी के लिए भारत से कहा और अपनी टीम के साथ फील्डिंग के लिए मैदान में आए। भारत के दो युवा सलामी बल्लेबाज ऋतुराज और Shubman Gill टीम इंडिया की इनिंग को स्टार्ट करने आए। इनिंग की चौथी ओवर हेजलवुड की चौथी गेंद खेलने की कोशिश, गायकवाड़ सफल नहीं रहे, लेकिन विकेटकीपर एलेक्स कैरी ने कोई गलती नहीं की। कैच लपकने टीम इंडिया को पहला झटका लगा 16 रन पर। ऋतुराज ने सिर्फ 8 रन बनाए। अब मैदान में Shreyas Iyer आए। Shreyas Iyer जो अनुभवी बैटर है, उनके पास अब उनके अनुभव का इस्तेमाल करते हुए खुद की और Gill की विकेट बचाकर भारत का जुमला काफी आगे बढ़ाना होगा। Iyer आते ही आक्रामक थे। भारत 50 रन 45 गेंद। भारत का जुमला आगे बढ़ता हुआ एक विकेट के नुकसान पर 13 ओवर में 100 रन। Shubman Gill और एक अर्धशतक लगाने में कामयाब बने। गेंद खेले 37। Gill और Iyer की अच्छी तालमेल के साथ सदी की भागीदारी। Shreyas Iyer भी आज अपना फॉर्म दिखाते हुए 41 गेंद में सामना करते हुए हाफ सेंचुरी पूरी की। भारत कुल मिलाकर 117 रन खेला और स्कोर हुआ एक विकेट पर 150 रन। Iyer और Gill की आक्रामक बल्लेबाजी ने ऑस्ट्रेलियन गेंदबाजों को होश उड़ाते हुए सिर्फ 106 गेंद में 150 रन की पार्टनरशिप की। Gill और Iyer दोनों ही अपने बैटर से हर एक गेंदबाज के हर गेंद में और पूरे स्टेडियम की चारों दिशाएं भेज रहे थे और फील्डर बेचारे बनकर गेंद को देख रहे थे। और भारत का जुमला आगे बढ़ते हुए एक सौ उनचास गेंद में 200 रन और सिर्फ एक विकेट ही Australia ले सका। चोटिल होने के बाद मैदान में ले, लेटने वाले Shreyas Iyer ने सिर्फ छियासी गेंद में शतक ठोक दिया और टीम इंडिया का स्कोर हुआ 200 रन। Gill और Iyer ने ऑस्ट्रेलियन को भिगो भिगो कर धोया और एक सौ बासठ गेंद में ही 200 रन की पार्टनरशिप टीम इंडिया के लिए बनाई। दूसरी ही गेंद पर Australia को बड़ी तपस्या के बाद Iyer का विकेट मिला। Iyer ने 105 रन बनाए। भारत का स्कोर 216 रन। Gill ने अपनी कारकिर्दी की छठी सेंचुरी 92 गेंद का सामना करके लगाई। सदी के बाद 104 रन पर पहुंचकर Gill आउट हो गए। Gill का विकेट कैमरून ने लिया। 243 रन पर भारत की तीसरी विकेट। Gill का स्थान लेने ईशान किशन आए। Rahul और किशन ने आगे बढ़ाते हुए भारत को 250 रन पर पहुंचाया। आगे चलते हुए भारत ने 40.1 ओवर में 300 रन बनाए। आदम जंपा ने ईशान किशन को 31 रन पर आउट किया। कप्तान Rahul के साथ सूर्या आया। Rahul ने 34 गेंद पर अर्धशतक लगाया। सूर्या ने 46 ओवर के तीसरी गेंद पर चौका लगाकर भारत को 350 रन पर पहुंचाया। कैमरून ने Rahul की विकेट ली। भारत ने 355 रन पर 5 विकेट सूर्या ने अपने मिजाज के हिसाब से 24 गेंद में 50 लगाई। जब भारत ने आखिरी ओवर तक का खेल पूरा किया तब सूर्या 72 रन और जाडेजा 13 रन बनाकर नॉट आउट रहे। भारत ने 399 रन का जबरदस्त स्कोर खड़ा कर दिया। कैमरून ने 2 विकेट लिए। भारत की तरफ से Iyer और Gill ने शतक लगाया और सूर्या Rahul ने अर्धशतक लगाया। भारत ने Australia को 8 की औसत से 400 रन का टारगेट जीतने के लिए दिया।